Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे ICE make refrigeration के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहले हम लोग कंपनी के बिजनेस मॉडल के बारे में डिस्कस कर लेंगे, फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पे कंपनी के वैल्यूएशन और टुवर्ड्स the end हम लोग यहाँ पे कंपनी का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आ गया तो उसके ऊपर एक बार यहाँ पे नजर डालेंगे। क्यू थ्री में थोड़े बहुत हम लोग को कंपनी के ट्रेंड के अंदर, रिजल्ट्स के अंदर चेंजेस देखने के लिए मिले, इसलिए यहाँ पे कंपनी का रिजल्ट देखना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे अगर आप कंपनी के बिजनेस की बात करोगे तो जैसा यहाँ पे कंपनी का नाम है वैसा ही यहाँ पे कंपनी का बिजनेस भी है। मतलब कभी-कभी कंपनीज होती हैं जो उनका नाम देख के आप लोग समझ सकते हो कि कंपनी क्या करती होगी धंधा। अब यहाँ पे कंपनी कोल्ड रूम्स और यहाँ पे कोल्ड सॉल्यूशंस जैसे प्रोवाइड करने का काम करती है। जैसे यहाँ पे अगर आपको देखा जाए आइसक्रीम पार्लर्स आप लोग जाते होगे या आइसक्रीम वेंडर्स को आपने देखा होगा, तो जो वहाँ पे उनके चिल्ड मतलब कह सकते हो बॉक्सेस होते हैं जिसके अंदर आइसक्रीम रखी होती है, वो यहाँ पे हमारी आइस मेक बनाने का काम करती है। यहाँ पे इनका काम नहीं रुकता है। जैसे यहाँ पे मतलब एक पूरे कोल्ड रूम्स होते हैं जिनके अंदर यहाँ पे कह सकते हो कि लंबे लंबे समय के लिए खाना स्टोर किया जाता है, मतलब कि नॉन वेज मटीरियल्स भी थोड़े से वहाँ पे स्टोर किया जाता है। वैसे रूम्स अगर देखोगे तो कंपनी बनाती है। ऐसे रूम्स जहाँ पे आप लोग के केमिकल स्टोर होते हैं लंबे समय के लिए, क्योंकि केमिकल्स को भी एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे मेंटेन करना पड़ता है, तो वैसे कोल्ड रूम्स भी कंपनी बनाती है। अब इसके साथ साथ कभी ना कभी आप लोग ट्रैवल करते होगे या शहर के अंदर आपने देखा होगा कि एक बड़ी बड़ी ट्रक्स होती हैं जहां पे जिसके पीछे रेफ्रिजरेटर लगा रहता है और उसके अंदर यहाँ पे केमिकल्स रखे रहते हैं या किसी भी तरह का हो सकता है खाने का सामान रखा होता हो, तो उस तरह के लॉजिस्टिकल ट्रक्स भी यहाँ पे कंपनी बनाती है, जिसको कह सकते हो कि यूज किया जाता है केमिकल्स को या कुछ भी और मटेरियल को जिसको एक पर्टिकुलर टेम्परेचर के बाहर नहीं जाने दिया सकता, क्योंकि उससे वहां से कंटेमिनेशन या हो सकता है सकते हो खराब होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो वैसे मटेरियल्स या कह सकते हो कि केमिकल्स स्टोर करने के लिए ऐसे ट्रक का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और अभी एक्सपेंडिंग केमिकल मार्केट में ये सब का बिजनेस भी अगर देखा जाए तो कंपनी का ठीक चल रहा था, तो वैसे ट्रक्स भी यहाँ पे हमारी कंपनी बनाती है। और इसके साथ साथ वाटर चिलिंग प्लांट्स और हमारे आइस टैंक्स जो होते हैं और ऑयल चिलिंग प्लांट्स, ये सारी चीज़ पे कंपनी हमारी बना के देती है। मतलब बेसिकली अगर देखा जाए तो यहाँ तक आप लोग ये समझ सकते हो कि कंपनी यहाँ पे फार्मास्यूटिकल्स हो गई, हमारे यहाँ पे ब्रूअरी सेक्टर हो गई, यहाँ पे फूड इंडस्ट्री हो गई और कह सकते हो लॉजिस्टिक्स इंडस्ट्री, तो इन सारी इंडस्ट्री को यहाँ पे केटर करती है यहाँ पे कंपनी। और क्लाइंट्स पे देखोगे तो कुछ बड़े बड़े यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेंगे, जैसे अमूल हो गया, कोका कोला हो गया, हिंदुस्तान यूनिलीवर हो गया। उसके बाद कई सारे फार्मास्यूटिकल्स कंपनी भी अगर आप लोग देखोगे तो कंपनी के क्लाइंट्स है और इनके क्लाइंट बेस काफी बड़ा है। वैसे आप लोग इनके कंपनी की वेबसाइट पे जाके भी देख सकते हो, स्क्रीनशॉट जितना हो सकता है यहाँ पे आपके स्क्रीन के सामने हम आपको शो कर रहे हैं। उसके बाद अगर देखा जाए तो ये हमारी कंपनी की क्रेडिबिलिटी बताता है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो कंपनी ब्राउन फील्ड एक्सपेंशन भी कर रही है, जिसके चलते यहाँ पे कंपनी अपना फर्दर और एक्सपेंशन कर सकती है। बैकवर्ड इंटीग्रेशन भी कंपनी के अंदर देखने के लिए मिला गया, जो कि यहाँ पे कंपनी की सप्लाई लाइन थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग कर सकता है।
अब यहाँ पे अगर देखा जाए कंपनी की अगर वैल्यूएशन की अगर बात की जाए तो यहाँ पे स्टॉक की पी फिलहाल अगर आप लोग देखोगे तो वो 40 के आसपास की देखने के लिए मिलेगी। और साथ ही साथ कंपनी की तीन साल की प्रॉफिट ग्रोथ अगर देखी जाए तो वो साठ परसेंट और ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में अगर ग्रोथ देखी जाए तो सोलह परसेंट। तो यहाँ से एक ट्रेंड आपको पता चल रहा होगा कि यहाँ पे स्टॉक की पी पिछले कुछ समय में देखो तो एक्सपैंड हुई है, मतलब यहाँ पे प्राइस के अंदर एक्सपेंशन देखने के लिए मिला है। बट इसके अगेंस्ट में अगर आप लोग प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो वो थोड़ा सा डिक्लाइनिंग मोड के अंदर आपको नजर आएगी। जैसे कि तीन साल की आप प्रॉफिट ग्रोथ कंपेयर कर रहे हो ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ से, तो वहां पे बेटर सिनेरियो तब क्रिएट होता है जब ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में आपका प्रॉफिट जो है वो बड़ा हो, खास करके तीन साल से। तो वो चीज अभी यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिल रही है। और इसी के साथ साथ अगर आप लोग यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट्स देखोगे तो सेल्स के अंदर तो एक्सपेंशन देखने के लिए मिली है, बट एबिटा और नेट प्रॉफिट के अंदर थोड़ा सा फॉल्स देखने के लिए मिला हम लोग को। यहाँ पे सेल्स के अंदर यहाँ पे चौबीस परसेंट से एक अप, कह सकते हो मतलब अपसाइड देखने के लिए मिला है, बट एबिटा और नेट प्रॉफिट अगर देखो तो वो यहाँ पे फोर्टी वन और फिफ्टी फोर परसेंट से डाउन साइड आते हैं हम लोग को नजर आए हैं। अब इसका मेन कॉन्ट्रीब्यूटर जहाँ पे वो है, ये कह सकते हो कि वो हमारी मार्जिन है। यहाँ पे मार्जिन साढ़े सात परसेंट से गिर के अराउंड यहाँ पे फोर पॉइंट थ्री परसेंट के आसपास की देखने के लिए मिली है। एक मेजर डाउनसाइड देखने के लिए मिला है कंपनी के मार्जिन के अंदर, जिसके चलते यहाँ पे कह सकते हो कि जो एक हम लोग को प्रॉपर विनिंग स्ट्रीक देखने के लिए मिल रही थी, जहां पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर यहाँ पे लगातार हम लोग के अर्निंग्स बढ़ रही थी, वो एक ब्रेक होता नजर आया। तो जिसके चलते यहाँ पे कह सकते हो नेट प्रॉफिट अचानक से हम लोग को नीचे आते नजर आ रहा है और कंपनी की जो अर्निंग्स है वो इस क्वार्टर थोड़ी सी अच्छी हम लोग को नहीं नजर आ रही है। तो अभी फिलहाल यहाँ पे हम लोग देखा जाए तो क्वार्टरली रिजल्ट थोड़ी सी फीकी है, बट ठीक है, देखते हैं अगर आने वाले समय में भी ये ट्रेंड कंटिन्यू रहता है तो स्टॉक के अंदर अगर देखा जाए तो थोड़ा बहुत यहाँ पे नेट प्रॉफिट गिरते नजर आ सकता है आने वाले समय में। इसी के साथ फिलहाल अभी चलेंगे, मिलेंगे अगली वीडियो में। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। इसी के साथ आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में। Okay bye.